अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो आपने आ, ये वाली वीडियो इसकी देखी होगी जिसमें ये बच्चों को आ, केक खिलाने के लिए गई है भाई। सेलिब्रेशन जो चालू है इसकी है ना, पंद्रह दिन सेलिब्रेट करेंगी ये कि इसके वन मिलियन हुए हैं, तो वो वजह से ये जो बच्चों को केक खिलाने के लिए गई थी। तो वीडियो की शुरुआत में जो गोंचू को ये बोला जा रहा था, मतलब हंसी मजाक में लोग बोल रहे थे और ये बोल रही थी मेरे हस्बैंड का हफ्ते में एक बार व्लॉग आता है। तो आप लोगों को याद होगा जब सलमा ने मुद्दा लाई थी तो ये गोंचू की वॉइस लीक हुई थी, जिसमें ये बोल रहा था कि आप ये मुद्दा ना लेकर आए, आप सबूत ना लेकर आए, क्योंकि हमारी रोजी रोटी का सवाल है, हमारे चैनल बंद हो जाएंगे, हमारी रोजी रोटी, हमारे बच्चों की रोजी रोटी चलती है इससे। तो अब आप लोग खुद सोचो कि ये रोज़ी रोटी के ऊपर तो अब काम हो नहीं रहा है, है ना। आठ दिन में एक बार गोंचू का वीडियो आता है, पिटारा का video cut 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 करके आता है, कभी नहीं आता है, कभी एक दिन में तीन वीडियो बना के रख देती है और डालती रहती है डेली, और इस तरह से पब्लिक को बेवकूफ़ बनाती है। तो ये सारी चीज़ों से आप लोगों को, हाँ पहले लोग बहुत मरते थे, ये तो सोचती थी मैं दिन में दो व्लॉग डालूँ, तीन डालूँ, बहाने कर कर के व्लॉग डालने की कोशिश करती थी। लेकिन अब अगर देखोगे ना तो व्लॉग डालने में इनको इंटरेस्ट नहीं रह गया, क्योंकि अब इनके पास में है ना पहले भी हराम के ही पैसे आ रहे थे, क्योंकि झूठ की बुनियाद पे किसी इंसान को दबा के उसको ख़त्म करके उसकी बुनियाद पे लोग चैनल चला रहे थे। लेकिन अब है ना ये लोग पूरी तरह से फ्रॉड हो गए हैं। पहले सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन बैठ के फ्रॉड करते थे, लेकिन अब है ना ये लोग मतलब अपने देश के साथ में भी फ्रॉड कर रहे हैं, अपने देश को भी लूटने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये आठ दिन में एक बार व्लॉग आना, ये बोल के जो तुम लोग जता रहे हो ना कि हम लोग तो आठ दिन में एक बार व्लॉग डालते हैं, तो तुम लोग है ना अपने आप को ही एक्सपोज कर रहे हो कि तुम लोगों को अब ज़रूरत नहीं रह गई है चैनल की, क्योंकि तुम्हारे पास में ये करोड़ों रुपए है ना कहीं और से आ रही है, वो जो काला धन है ना वो तुम लोगों को अच्छे से मिल रहा है। तो ये बात तो तुम लोगों ने खुद ने ही साबित कर दी है। अच्छा जी, तो ये जो सारे ये कपड़े पहन रही है, ये इतने इतने से जैकेटें अलग अलग कलर के जो पहन पहन के घूम रही है, यही सारी चीज़ें तो हम पहले दिखाते थे, यही सारी चीज़ें तो हम लेकर आते थे कि ये इस तरह की छिछोरी औरत है। तो तब तो बोला जाता था कि नहीं ये बहुत नेक है, बहुत पारसा बीबी है, पर्दे की बूबू है। तो अब इनके सपोर्टरों के मुंह में क्या गया, मतलब जो हम बोलते थे उन सब बातों को पिटारा खुद सच्ची करके दिखा रही है ना कि जो पिक्चरें हमने लाई थी ना, जो भी सारे प्रूफ लाए थे वो सारे सच्चे थे। और ये अब खुद आके ना ऐसे सारे कपड़े पहन के गंदे गंदे और ये सारा कुछ करके ना ये साबित कर रही है कि हाँ जो रिएक्शन वाले थे ना वो लोग सच्चे थे भाई, तुम लोग झूठे थे।
तो सपोर्टरों, तुम लोगों को ये झूठा साबित कर रही है। जो तुम लोग बोलते थे ना तुम लोग एडिटिंग करके लाते हो, हमारी पारसा बीबी तो कभी ऐसे गंदे कपड़े नहीं पहनती है, तो देख लो तुम्हारी पारसा बीबी तुम्हारे मुंह पे चपेट लगा रही है। वैसे आजकल ये जो मुंह पे ऐसे झपेटे लटका के घूम रही है, ऐसा लगता है ताली बजाने वाले नहीं रहते हैं, उन लोग तो बहुत इज्जतदार रहते हैं भाई, उनकी बहुत रिस्पेक्ट है समाज में। लेकिन ये उनके जैसा पूरा गेटअप, बल्कि उन लोग इतने बुरे नहीं लगते हैं, ये तो उनसे भी ज़्यादा मतलब गंदी लग रही है। अच्छा चिपोटा आ, मतलब पिटारा, ये बताना कि ये आगे की जुल्फ़े कब काट ली तूने? ये तो तूने अपनी ऑडियंस के साथ शेयर ही नहीं की कि मैंने आगे की जुल्फ़े कौन से आशिक को खुश करने के लिए काटी हूँ। तो ये आगे की जुल्फ़े है ना तेरी, ये पीछे रखा कर, तू ताली बजाने वाली लगती है, बहुत घटिया लगती है, तेरे ऊपर ना थूकने का भी मन नहीं करता, इतनी घटिया लगती है, समझी। ये छिछोरी बने है ना अपने आप को, तू दिन पे दिन किकली काकी समझते जा रही है। तो मोटी संडी देख ले, अपना उम्र देख, अपना वजन देख, ठीक है, तो वो हिसाब से कपड़े पहना कर। ये जो छिछोरी जैकेटें पहन रही है मुंह पे झिपोटे लटका के, ऐसा लगता है ना तूने है ना किसी पागल कुत्ते को काट के आई है, तो तू भी पागल हो गई है और वो कुत्ता तो हो ही गया होगा। तो ज़रा तो थोड़ी तो तमीज़ कर, अबाया नहीं पहनती है, कम से कम ये छिछोरे पने तो छोड़ दे। कितनी घटिया औरत है, क्या तू इस्लाम को गंदा कर रही है वहाँ बैठ के, इतनी तू मतलब पैसे के लिए गिर गई है, इतने घटिया पने तेरे में आ गए। अबाया कहाँ गया तेरा? हाँ, बड़ा तूने अबाया पहन पहन के सर पे दुपट्टे ले लेके तूने सिंपतियाँ ली थी, कहाँ चला गया वो अबाया? और तेरे सपोर्टरों को ये नहीं नज़र आता कि हमारी बीबी कैसे बिना अबाए के नंगी पुंगी घूम रही है, वो नहीं नज़र आता उनको, घटिया कहीं की। और बोल रही है हमने ना दोपहर का बोले थे, लेकिन उन्होंने बोला नहीं नहीं हम आपके साथ में ना एक्टिंग दोपहर में नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बच्चों की स्कूल अरबी ट्यूशन वगैरह होती है, तो इसके लिए ना अब हम रात को जा रहे हैं उनके साथ में खाना खाने। अच्छा तो ज़रा सीख, उनके तो माँ बाप भी नहीं है वो बच्चों के, फिर भी उनका सारा देखो कैसे मैनेज करके चल रहे हैं लोग, स्कूल ट्यूशन मदरसा सब पढ़ा रहे हैं। तो तू जाहिल गवार अनपढ़ औरत जा रही है ना, तो थोड़ा सीख जाना, ठीक है। तू भी अपने बच्चों को भेजा कर स्कूल अरबी ट्यूशन। जो तू गांव में भटकते रहती है ना पेपरों के टाइम पे, तो वो भटकना बंद करके ना थोड़ा सी अपने बच्चों पे तवज्जो दे दे। जाहिल कहीं की। तुझे लग रहा होगा कि तू बड़ी अमीर है ना, तू वहाँ पे गई उनके साथ सेलिब्रेट करने, बल्कि तेरे से दस गुना ज़्यादा अमीर वो बच्चे हैं जो पढ़ लिख रहे हैं, उनकी माँ बाप नहीं है, फिर भी देखो उनकी तरबियत किस तरह से हो रही है, टाइम पे उनको हर एक चीज़ पढ़ाई लिखाई जा रही है। और तेरे बच्चे इतने बदनसीब है, सब कुछ हो के भी उनको पढ़ाई नहीं नसीब हो रही है। तूने बोली थी ना कि मैं मेरे बच्चों को कुछ बनाना चाहती हूँ, तो हाँ तूने अपने बच्चों को ना जाहिल बनाई है और कुछ नहीं बनाई, नालायक कहीं की। वैसे पिटारे को वो जो थोड़ा सी कम करना चाहिए मेरे ख्याल से, फ़िल्टर बहुत फ़िल्टर लगाती है, तो ये फ़िल्टर है ना तेरे से ज़्यादा गोरी वो जलील लग रही थी जब तूने उसके मुंह पे कैमरा डाल के सिंपैथी लेने के लिए पूछी ना कि कौन से बच्चे होते हैं ये आ, जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो भी छोड़ के जाते हैं क्या, या आ, इनके माँ बाप ही नहीं होते। मतलब तू बुलवाना चाहती थी ना उसके मुंह से कि देखो हम कितना नेक काम कर रहे हैं, इन बच्चों के माँ बाप है ही नहीं तो हम इनसे मिलने जा रहे हैं। कितना महान काम की ना तूने उनसे मिलने जाके थोड़ा सी आ, और ये बोल कैसे रही है कि जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो भी छोड़ के जाते हैं क्या? मतलब तूने भी छोड़ी हैंगी फिर तो। अरे कैसी सोच है तेरी, कितनी घटिया बातें करती है तू। मतलब ये कौन करता है यार, मेरे नहीं समझ आती है कि ये कौन करता है कि अफोर्ड नहीं कर सकते। हाँ पढ़ने के लिए छोड़ते हैं बच्चों को और फिर बाद में वो कोर्स वगैरह उनकी पढ़ाई पूरी हो जाती है तो लेके जाते हैं, लेकिन ऐसे कौन माँ बाप करते हैं कि हम बच्चे अफोर्ड नहीं कर सकते तो हम यहाँ पे छोड़ रहे हैं। कैसी जाहिल वो वाली बात कर रही है यार, मैंने नहीं सुनी आज तक के ऐसा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ बताना मुझे कमेंट में। मतलब अजीब लगा मुझे सुन के इसके मुंह से। लेकिन हाँ ये सारा कुछ पूछ पुछाई वो इसके लिए कर रही थी ताकि वो जलील औरत बोल सके कि नहीं नहीं एकदम अनाथ बच्चे हैं, फिर लोग इसको बहुत महान समझे कि देखो भाई अनाथ बच्चों से मिलने गई है। लानत है पिटारा तेरे ऊपर, लानत है। इतनी बेकार बातें करती है, इतनी बेकार गेम खेल रही है ना तू, तुझे तो अल्लाह ही पूछेगा देखना। कौसर के ऊपर, अपनी बहन के ऊपर, अपने जीजा के ऊपर, उनके बच्चों के ऊपर, ख़ानदान वालों पे, ससुराल वालों पे, सब के ऊपर इसने डॉलर छाप ली। अब ये निकली है बुजुर्गों के ऊपर, यतीम बच्चों के ऊपर, और वो जो बच्चे हैं ना जो स्पेशल जो होते हैं, स्पेशल चाइल्ड होते हैं, उनके ऊपर, इन सब के ऊपर भी इसको डॉलर छापने हैं। बोलो कितनी घटिया औरत है ना ये, कितनी घटिया सोच है। अगर इसकी नेकी की नीयत होती ना तो इस तरह से ये कैमरा खोल खोल के उनके मुंह में ना घुसाती। और ये जो गई थी तो बताओ आप लोग, ये जो इसने दिखा दी कि हाँ मैंने तो खाना लेके गई हूँ। भाई खाने का क्या है, उनको खाना तो रोज ही मिलता होगा, तू लेके गई है तो ही उनको नसीब हुआ, ऐसा तो है नहीं। और साफ नज़र आ रहा था भाई कि तू केक काटने के लिए वहाँ पे गई है, मतलब कि तू अपने मफाद के लिए गई है, ठीक है। तू ये जताने के लिए गई है कि देखो मैं कितनी महान हूँ, वरना तू जब बुजुर्गों के भी पास गई थी तो तूने कुछ भी नहीं उनके लिए लेके गई, तूने अपना केक काटने के लिए गई, ठीक है। तो ये खाना वाना है ना, खाना तो लोग कुत्तों को भी आगे डालते हैं, कोई को भी ना अल्लाह भूखा नहीं सुलाता है, ठीक है। आ, बोलते हैं ना हमारे रब का वादा है कि वो भूखा उठाएगा लेकिन भूखा सुलाएगा नहीं। तो तेरे ऐसी दो कौड़ी की औरत के खाने के लिए वहाँ पे कोई भी भूखा नहीं था, बल्कि वो दिन इसका सबूत भी मिल गया, वो बुजुर्ग है ना पहले ही खा के सो चुके थे। तो तेरे आस पे है ना कोई भी नहीं बैठा हुआ, ठीक है। अगर तुझे इतना ही प्यार आ रहा था, इतना ही अच्छा बनना था ना, तो तुझे चाहिए था तो उनके लिए कंबल, स्वेटर और बच्चों के लिए कुछ खिलौने लेके जाती, जो मेरे को लगता है वहाँ पे वो बिल्कुल भी उनको नसीब नहीं होता होगा, वो सारा कुछ लेके जाती उनके लिए। तू जैसे खेलने कूदने की चीज़ें हैं, जैसे ड्राइंग की चीज़ें हैं, तेरे घर में भी तो बच्चे हैं ना, तुझे पता ही होगा कि बच्चों को क्या अच्छा लगता है, क्या चीज़ों के लिए बच्चे लोग ललचाते हैं, उसमें से तू चीज़ें ले जाके बच्चों को बांट सकती थी। लेकिन तू घटिया औरत दो पॉइंट का पाउंड का केक लेके गई और दो टोप भर के खाना लेके गई। खाना तुझे ऐसा लगता है कि बस पूरी दुनिया बस खा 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 करने को ही पैदा हुई है, और केक तूने अपने सेलिब्रेट करने के लिए काटी। सारे बच्चों को जमा करके दो बच्चे का हाथ पकड़ के तूने केक काट के दिखा दी कि तूने बड़ा महान काम किए। दूर फिटे मुंह तेरे मनुष्य। वो बोलते हैं ना, अगर किसी की माँ नहीं है ना तो माँ को इतना भी नहीं करना चाहिए कि मतलब अपने बच्चे को प्यार नहीं करना चाहिए, ताकि ना सामने वाले को एहसास ना हो कि भाई मेरी माँ नहीं है और ये माँ बच्चे जो प्यार कर रहे हैं, काश मेरी भी माँ होती तो मुझे प्यार करती। तो उसी तरह से जो तू इतना रेडी हो के और मुंह पे अभी बोलती थी कुत्ते ये बंदर का पिछवाड़ा लगा के जाने की बजाय तू सीधी सरल साफ और ऐसे जाती और बच्चों के लिए कुछ लेके जाती ना, तो मेरे ख्याल से ज़्यादा थोड़ा सी अच्छा लगता। ठीक है, ये जो तूने घटिया हरकत की है ना, अपने आप को पता नहीं कहीं की सेठानी समझ के इतना तैयार हो के गंदी सी जैकेट पहन के जाके दिखा रही है कि देखो भाई अनाथ आश्रम में कोई सौकार आ गई है। वैसे तेरे वन मिलियन हो गए, व्यूज़ का क्या हुआ तुझे? हैं तेरे व्यूज़ का क्या हुआ पिटारा? व्यूज़ का नहीं समझ आ रहा, वन मिलियन तो हो गए तेरे, व्यूज़ क्यों नहीं आ रहे तुझे? मर मर के मर मर के तुझे आए हैं व्यूज़ दो लाख, ढाई लाख, चार पाँच दिन होता है जब जाके वो तीन लाख होते हैं। मिलियन की आर्मी तीन लाख व्यूज़, वो भी मर मर के चार पाँच दिन के बाद। अगर वन डे के बाद आप लोग देखोगे ना तो इसके 190, 160, 170 ऐसे पड़े रहते हैं। तो पिटारा साफ नज़र आ रहा है कि तूने ना खरीदी है, और खरीदी हुई खुशियों के ऊपर इतना नंगा नाच करना अच्छा नहीं लगता पिटारा। ऐसा लग रहा है कि तू खुद की ही मजाक बना रही है। ठीक है, दूसरे की मजाक तो खैर दूसरे तो बाद में बनाएंगे, तू खुद ही खुद की मजाक बना रही है। खरीदे हुए व्यूज़ को लेके सीधे क्यों नहीं बोलती कि तू ये सारा कुछ ड्रामा करना चाहती थी, तुझे सिर्फ और सिर्फ बहाना चाहिए था ये ड्रामा करने के लिए ना, कि मैं तो बच्चों से बूढ़ों से बड़ा प्यार करती हूँ। जाके तू बच्चों के गले लग लग के दिखा रही है कि हाय मैं तो कितना प्यार करती हूँ। बाकी तू बच्चों से कितना प्यार करती है ना वो हमें अच्छे से पता है। ठीक है, तूने ख़ानदान वाले के बच्चों को, मतलब ख़ानदान के बच्चों को और अपने रिश्तेदारों के बच्चों को कितना प्यार जताया है ना, उससे ही पता चलता है कि तू कितने अच्छे दिल की है। वैसे वहाँ पे तू ऊपर बैठी थी, बच्चे तेरे कदमों में बैठे थे। वाह पिटारा वाह, क्या मस्त तूने ड्रामा किए वहाँ जाके। शर्म नहीं आई तुझे अपने कदमों में बच्चों को बिठा के रखने के लिए। हाँ, क्या समझ रही थी, बहुत शौकार है तू, एक एक कैंडी बांट दी और समझ रही थी कि मैं बहुत कहीं की आई हुई हूँ। अपनी बेटी को भी बिठाती ना उनके साथ में, बेटी को तो तूने गोद में बिठाया हुआ था और उनको तूने ज़मीन में बिठाया हुआ था, और माँ बेटी जो दो डायने हैं वो सोफे पे चढ़ के बैठी थी। वाह, कितनी नेक दिल है ना तू, वो नज़र आ गया। वैसे वहाँ के बच्चों को देख के मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि इसके बच्चों से तो लाख दर्जे अच्छे दिख रहे थे, नहाए धोए, बाल बनाए हुए, साफ़ सुथरे, कितने तमीज़ से बात कर रहे थे, कितने तमीज़ से बैठे थे, तमीज़ से खाना खा रहे थे। तो देख लो पिटारा, तुम्हें कुछ सीखना चाहिए उनसे कि बच्चों को कैसा संभाला जाता है। एक तो ये, दूसरा ये जो तू ड्रामा कर रही थी ना उनके साथ में बैठ के खाना खाने वाला ड्रामा, तो इसके लिए एक बात बोलना चाहती हूँ कि आप लोग उन सब चीज़ों को याद करो जब इसके घर में इसके भाई भाभी आते हैं या इसका ससुर आता है या इसकी कोई भी जेठानी, या कभी समझ लो कि आप लोगों ने बीच में भी देखा होगा, ये क्या नाम है काशिफ की बेटी का और उसके हस्बैंड का, उन लोग आए हुए थे। हर बार हर बार ये क्या करती थी, अपना खाना उठा के बेडरूम में चली जाती थी। जो औरत अपने रिश्तेदार के साथ में बैठ के खाना खाना पसंद नहीं करती है, समझती है पता नहीं मेरा चैनल बहुत बड़ा है तो मेरी इज्जत घट जाएंगी अगर मैं किसी के साथ में बैठ के खाना खा लूँगी तो, तो वो औरत बैठ के गरीब बच्चों के साथ में, बूढ़ों के साथ खाना खा रही है। तो यहीं से आप लोग अंदाज़ा लगा लो कि ये ड्रामा कर रही है, इसका दिल क्या है और दिखा क्या रही है, ये औरत की लायकी क्या है, किस किस्म की ये औरत है और जताना क्या चाह रही है। ये सब कुछ फंडिंग का चक्कर चल रहा है, सब कुछ सियासी चक्कर चल रहा है। और आगे जाके आप लोगों को मेरी ये बात पे भी विश्वास हो जाएगा कि अब ये पॉलिटिक्स में आना चाहती है, इसके लिए ये सारा कुछ ये कर रही है। और इंशाअल्लाह ये इतनी बुरी तरह से डूबेंगी ना, क्योंकि नीयत सही नहीं है ना, तो इंशाअल्लाह मंजिल इसकी बहुत कठिन होएंगी। इतनी कठिन ना कि ये तौबा करेंगी कि मैं क्यों ये चक्कर में पड़ गई। ये रोएंगी, चीखेंगी, देखना इतनी बुरी तरह से अल्लाह करेगा ना ये फंसेंगी। और इसके पीछे गेम हो रहा है, बहुत पक्का वाला हो रहा है, बहुत जल्द पता चलेगा वाईटी पे भी। वैसे पिटारा तू हर बार कोई ना कोई झूठ बोलती है, हर बार तू कोई ना कोई बड़ी बड़ी बातें करती है और फिर उन बातों के ऊपर तू बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देती है, उनको फॉलो नहीं करती है। जैसे कि मैंने पर्दे की हिदायत ले ली, कभी तू बोलती है मैंने नमाज का चैलेंज ले ली, कभी तू क्या बोलती है कभी क्या बोलती है, फिर उन चीज़ों को तू छोड़ देती है। उसी तरह से तू यहाँ पे गई थी तो तू बच्चों को बोल रही थी कि मैं अब जब भी केक काटूंगी मैं तुम्हारे पास ही आके काटूंगी, लेके आऊँगी। और फिर बाद में तूने ये सब भी बोली मैं फिर से आऊँगी मिलूँगी, और ये सारा कुछ जो तू बच्चों को आस दिला रही थी ना, तो कसम से वो बच्चों को है ना ये आस दिलाने की तुझे ज़रूरत नहीं थी, तुझे हाय लगेंगी इंशाल्लाह उन बच्चों की। कसम से मुझे इतना बुरा लगा ना सुन के। अरे भाई तू इतनी गंदी जबान की औरत है, तू हर दम चौबीस घंटा तो तू झूठ बोलती है, तू वहाँ पे बूढ़े लोग के पास भी गई थी, वहाँ पे भी तू बोल के आई मैं फिर से आऊँगी। अब हम लोग देखेंगे ना तू कब जाती है। ये बच्चों को भी तूने बोल के आई है कि मैं यहाँ आके केक काटा करूँगी, तुम लोगों को केक ला के दूंगी, वेट करेंगे हम लोग कि तू कभी जाती है। अरे झूठी मक्कार औरत, कम से कम बच्चों के तो दिल से ना खेल, क्यों हाय ले रही है। एक बार तेरे को महसूस हुआ है कि मैं रोड पे खड़ी हूँ, बिना कपड़ों के लोग मुझे पत्थर मार रहे हैं, तेरा दिल नहीं भरा और तू हाय ले रही है। कितनी घटिया औरत है, कितना गिरेंगी पैसे के लिए तू। अरे ये पैसे कब्र में नहीं जाएंगे, टेंशन मत ले तू, ये यहीं रहेंगे और तू अकेली जाएंगी कब्र में और एक एक चीज़ का हिसाब अल्लाह तेरे से लेगा इंशाअल्लाह। वैसे ये वीडियो है ना मैंने डाली हूँ फेसबुक पे, आप लोग जाके वहाँ पे ज़रूर देखना। और वो वाला सीन देखना जब बच्चे लोग खाना खा रहे हैं ना, इतने बीच में आयत को बिठाई है, मतलब इतने तो सिंपैथी के लिए बिठाई है कि देखो मैं कितनी नेक बीवी हूँ कि मैंने मेरी बेटी को अनाथ बच्चों के बीच में बिठाई हूँ, ये जताने के लिए इसने बिठाई है। लेकिन वो सीन आप लोग जाके ज़रूर देखना कि वो है ना बच्चे, मतलब ऐसा लग रहा है कि कोई घड़े, ए, बड़े घर के बच्चे हैं, पढ़े लिखे घर के बच्चे हैं, और इसकी बेटी मेरे को अनाथ लग रही थी। जिस तरह से उसके बिखरे हुए बाल, उसके कपड़े, उसके खाने पीने का तरीका अगर आप लोग देखोगे ना तो ऐसा लग रहा था जैसे बेचारी वो अनाथ है, उसकी माँ बाप नहीं है जो उसके अंदर तरबियत डालते, जो उसको तैयार करते, जो उसका ख्याल रखते। उससे ज़्यादा है ना बाकी के सब बच्चे अच्छे दिख रहे थे, वो बेचारी दिख रही थी मेरे को। तो आप लोग देखना ज़रूर जाके वाला सीन। वैसे आप लोगों को बताऊं कि इसके दिल में मोहब्बत, प्यार और अपनापन अपनों के लिए ही नहीं है तो गैरों के लिए कहाँ से होगा। लेकिन इसकी जो घटिया गिरी थी ना इस वीडियो में, कैमरा मुंह पे पूरा रख रख के बच्चों से गले मिल रही है, बच्चों को चिपका रही है, तो वो बिल्कुल भी सूट नहीं हो रहा था। पिटारा साफ नज़र आ रहा था ये सारा कुछ तू अपने फ़ायदे के लिए कर रही है, ठीक है, इतनी अच्छी तू है नहीं, क्योंकि हमने तुझे आजमा लिए दो साल में। जो औरत अपने बहन के बच्चों के लिए छोटे-छोटे एक-एक साल के बच्चों को इतनी गंदी गंदी गालियाँ खिलवाती होगी, वो औरत के सीने में ये दिल होगा कि वो अनाथ बच्चों के लिए अपने दिल में रहम और प्यार रख सके? बिल्कुल भी नहीं। वो बोलते हैं ना, इंसान है ना अपनों में ही पहचाना जाता है। अगर वो इंसान के लिए दिल में ना अपनों के लिए मोहब्बत है ना तो वो किसी से भी मोहब्बत कर सकता है। जो अपनों को ही नहीं प्यार करता ना वो किसी को नहीं कर सकता है, उसी तरह से। और दूसरी बात कि ये जो, अ, ड्रामा की है ना इसने बच्चों से मिलने का, आप लोग यकीन नहीं करोगे, इसके बाद में इन लोगों को ना लाखों रुपए की फंडिंग आई है, पता है आप लोगों को। जाहिर सी बात है, अब इसके बारे में ना मैंने, अ, डिटेल में बात की हूँ लाइव में, तो आप लोग सुन लेना। मतलब जो बंदा देख रहा है तो वो सोचता है ना, बोलता है कि भाई हमें वहाँ का नंबर दो, कुछ दो, हम भी उनकी हेल्प करना चाहते हैं। जैसे कि एक लाइव में हुआ भी है, हमारी अपनी बहन ने बोली कि यार मुझे इतना तरस आ रहा था ना कि मेरा दिल हुआ कि मैं उनको कुछ भेजूं, तो उनका नंबर या कुछ तो भी हमें भेजना, तो हम उनको भेजेंगे। तो सोचो जब हमारी बहन ने, जो इसको अच्छे से जानती है कि ये कितनी बड़ी ड्रामेबाज औरत है, उसने ऐसा सोची, तो सोचो कितने लोगों ने सोचे होंगे।
इसको डेढ़ दो लाख लोगों ने देखे हैं इस वीडियो को, तो सोचो दो, दो ढाई लाख लोगों ने, तो दो ढाई लाख लोगों में से अगर सौ डेढ़ सौ लोग भी इसको फंडिंग किए होंगे लाखों की, तो कितना हो गया होगा। तो ये सारा ड्रामा हो रहा है ना, ये सब फंडिंग का हो रहा है, ये सब ऑडियंस को है ना बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। यार आप लोग अपनी आंखें खोलो और इस मनुष्य की ये सारी हरकतों से ना दूर रहो। ये सिर्फ और सिर्फ अपने मफाद के लिए कर रही है, अपने फ़ायदे के लिए कर रही है। अगर इसके सीने में इतना अच्छा दिल होता ना तो ये सबसे पहले अपने नदीम भाई के बेटे का इलाज करवाती जिसको ज़रूरत है। हालांकि नदीम खुद भी नहीं इसके लिए कुछ कर रहा है, लेकिन ये चाहती ना तो ये उसका इलाज करवा देती ना। सच में मैं मान जाती है औरत को कि हाँ भाई इसके सीने में कहीं ना कहीं दिल है, कहीं ना कहीं इसके अंदर इंसानियत बाकी है। लेकिन नहीं, जो औरत अपने खून की, अपने भाई बहनों की नहीं है, वो दूसरों की क्या होगी। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पैसे और फंडिंग का चक्कर है और कुछ भी नहीं है। बाकी आप लोग भी समझदारी से काम लिया करें, जो भी इसकी बातों में आते हैं ना अपनी आंखें खोलो और इससे है ना सवाल जवाब किया करो कि ये सारा कुछ दो साल के बाद ही क्यों याद आया, हम्म इससे पहले इसको क्यों नहीं याद आया, और अपने ख़ानदान वालों में क्यों इसको गरीब और बीमार और इस तरह से, अ, बच्चे नज़र क्यों नहीं आते, इसको बूढ़े क्यों नहीं नज़र आते। तो ये सारे सवाल पहले इससे करो, उसके बाद में इसको सपोर्ट करो। मैं इसके सपोर्टरों को कह रही हूँ, उन लोगों को नहीं जो अंधभक्त है, जो इसको सही समझते हैं, जो इसकी असलियत नहीं जानते ना, उनको कह रही हूँ। ठीक है, एक बार गौर करो, ज़रूर करना मेरी बात पे। तो चलो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।